दोस्तो आज IPL 2024 का 17 मुकाबला गुजरात टाइटन्स वर्सेस किंग्स 11 पंजाब के बीच होने वाला है यह मुकाबला गुजरात के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम गुजरात के एहमदाबाद शहर में स्थिद दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट मैदान है यहां की दर्शक क्षमता 1,32,000 है पहले इसका नाम मोटेरा स्टेडियम था गुजरात क्रिकेट असोसियेशन के स्वामित्व वाला यह स्टेडियम आईपिल टीम गुजरात टाइटन्स का घरेलू स्टेडियम भी है यहां की बाउन्डरी लेंथ लगभग 75 मीटर है नरेंद्र मोधी स्टेडियम एहमदाबाद मोटेरा पिछ रिपोर्ट एहमदाबाद की पिछ सपाट है यह पिछ बल्लेबाजी के अनुकूल है यहां पर बल्लेबाज शुरूआट से ही बड़े शौर्ट्स खेल सकते हैं तेज गेंदबाजों को विकेट मिलते है और वैसे तो ये पिछ स्पिन फ्रेंडली नहीं है फिर भी बीच के ओवर्ज में यहां धीमी गती के गेंदबाज भी विकेट निकालते है यहां टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करना सही निर्नय माना जाता है बल्लेबाजी करक बड़ा स्को बनाने वाली टीम के लिए जीत की राह आसान हो जाती है नरेंद्रमोदी स्टेडियम में पिछला मैच गुजरात वर्से संराइजर्स हैदरबाद के बीच खेला गया था जिसमें पहले बैटिंग करते हुए संराइजर्स हैदरबाद ने आठ विकेट के नुकसान पर 112 रन बनाए जब आप में खेलने उतरी गुजरात टाइटन्स ने अच्छी बल्ले बाजी करते हुए तीन विकेट खोकर लक्ष आसानी से हासिल कर लिया और साथ विकेट से मैच जीत लिया दोस्तों अब हम बात करते हैं नरेंद्र मोधी स्टेडियम में सुमन गिल का बल्ला खूब चलता है तो दोस्तों आप अपनी ड्रीम टीम में सुमन गिल को जरूर शामिल कर सकते हैं यह मैच का टर्निंग पॉइंट शामिल हो सकता है दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो आप ड्रीम 11 क्रिकेट को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें धन्य बस्तों उन्राइब को ज्यादा यह वापक पुोतों दुआपाईब को जअ है करें फिल कर दोस्तों जात शामिल को जश्तों वीडियो अजयोत है थाजथी लगेन कर दोस्तों तोस्तों पुआऑएए गरा सिम वीडियोवद